ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है चर्चा में। मैं सबसे पहले सूर्यनाथ सिंह जी, अब आपका रुख करती हूँ। ब्रेक के बाद वापस आपके पास आते हुए इस बात को जानने की कोशिश करेंगे जरा कि ड्रोन कैमरे, पुलिस की गश्त, धर्मगुरुओं के साथ संवाद, ये सब कुछ हो चुका है। अब अगला जुमा होगा, आगे और दिन है, आज, कल, परसों, नरसों, इन सारे दिन में और जब तक ऐसे हालात रहेंगे तब तक अब और क्या पुलिस को अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी होगी इस तरीके के पत्थरबाजों को रोकने के लिए, भड़काऊ जो पोस्ट करते हैं इनको रोकने के लिए, ताकि अब आगे ऐसे माहौल ना बन पाए जुमे की नमाज के दिन या उससे पहले या उसके बाद।
शिवांगी, निश्चित रूप से स्ट्रेटजी तो पुलिस अपनी चेंज करती ही करती है।
हम्म हम्म
अब अभी तक तो जो दंगाई है दो तरह से एक्शन शुरू होगा। एक तो जिन्होंने गाड़ियां फूंकी हैं, जिन्होंने पत्थर चलाए हैं, जिन्होंने प्रॉपर्टी को नुकसान किया है, उनके खिलाफ उनकी गिरफ्तारी और उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन जो भी लोग लिया जा रहा है, बहुत ही बहुत ही सख्त लिया जा रहा है।
हम्म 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 हम्म
अभी लोगों को बताने वाली बात नहीं है। जितने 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 जिस तरह का अपराध है उसी तरह का दंड अपराधी को मिलना चाहिए। अपराधी कोई भी हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, उसकी कोई जात धर्म नहीं होती।
हम्म।
जो जिसने हाथ में पत्थर लिया, जिसने प्रॉपर्टी में किसी की संपत्ति में, सरकारी या गैर सरकारी संपत्ति में आग लगाई,
नुपुर शर्मा, नवीन जिंदल ने जो हरकत की है इस पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी, इतना सा जरूर हमें बता दीजिए।
अरे
वो चीज़ जो एक कोई भी जो भी है, किसी भी जात धर्म को देख के कानून नहीं बनाया गया है ना। कानून में धर्म जाति लिखी हुई है कि अगर कोई किसी की कोई अपराध करेगा, हत्या करेगा या कोई और करेगा तो वो किस जाति का है।
यही मैं कह रहा हूँ साहब, ये हर 6 महीने में 4 महीने में अभद्र टिप्पणी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों की जाती है? कि अभी देखिए बेहतरीन सरकार चल रही थी, कोई मुसलमानों ने कहीं उपद्रव नहीं किया है।
अरे आमिर साबरी जी, आमिर साबरी जी वो अपनी बात रख रहे हैं, रुक जाइए एक मिनट, आऊंगी, रुक जाइए।
शिवांगी जी, जी जी ठीक है ठीक है।
सूर्यनाथ सिंह जी से मैं कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर जानकारी ले रही हूँ कि कैसे इन पत्थरबाजों को रोका जाए।
हमारे कहने का बिल्कुल अर्थ समझिए साबरी जी।
अभी उसको डिफेंड मत कीजिए आप।
हम
वो भाजपा प्रवक्ता नहीं आमिर साहब, हमसे लड़
किसी जाति
सूर्यनाथ जी बोलिए।
लीजिएगा।
या किसी धर्म को देख करके न तो कानून बनाया गया है, न संविधान बनाया गया है। उसमें जात धर्म नहीं लिखा है कि आप मर्डर करेंगे तो फांसी नहीं होगी और अगला वाला करेगा तो होगी, ऐसा कहीं नहीं लिखा है।
हम्म हम्म
वो सबके लिए नियम कानून एक साथ बना है, एक सबके लिए समान बना हुआ है।
हम्म
वो गलती कोई भी करे, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, अगर किसी ने अपराध किया है तो उसको वो सजा मिलनी भी चाहिए जो उसमें लिखी हुई है, वो तो मिलेगी ही मिलेगी।
हम्म
इसीलिए अपराध रुकेगा, अदरवाइज तो फिर हर आदमी अपने अपने का स्पष्टीकरण दे करके, अपने गलतियों का एक बहाना बना करके कि हमने तो क्या बताया इसलिए किया था, मजबूर हो गए थे हम, ये इस तरह का कोई अपराध करने की मजबूरी नहीं है। शांतिपूर्ण ढंग से भी अपनी बात कही जा सकती है, शांतिपूर्ण ढंग से अपने
बिल्कुल,
मजबूरी में तो खुदकुशी भी अपराध है।
प्रदर्शन किए जा सकते हैं, शांतिपूर्ण ढंग से ज्ञापन दिए जा सकते हैं।
हाँ।
ऐसा नहीं आग लगा करके ही ज्ञापन दिए जाए, आग लगा करके ही बात अपनी कही जाए, ऐसा कहीं लिखा नहीं ना होना चाहिए। कोई भी हो, हम किसी की बात नहीं करते हैं, किसी पार्टी की भी हो, कोई भी हो, जो भी अपना जो भी पार्टी धर्म और जाति लोग अपना वोट वोट
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। आमिर साबरी जी, सुना आपने, क्योंकि वो पूर्व आईपीएस ऑफिसर भी हैं और सूर्यनाथ सिंह जी कह रहे हैं, और ये तो आप भी मानते होंगे ना, क्योंकि संविधान को अगर आप मानते हैं और आप संवैधानिक देश में रहते हैं, संविधान से चलने वाले देश में रहते हैं, तो आप किसी बयान का विरोध करने के लिए आग थोड़ी ना लगा ही देंगे।
बिल्कुल शिवांगी जी, संविधान सर्वोपरि है, कानून हमारे लिए सर्वोपरि है, लेकिन आप ये बता दीजिए शिवांगी जी के जुमे की नमाज पढ़ने में कौन पत्थर और बम लेके जाता है?
हाँ, क्या कह रहे हैं आमिर जी?
जुमे की नमाज पढ़ने अब तक इतिहास गवाह है, जब जब कुछ ना कुछ हुआ है तब तब पथराव हुआ है, अलग बात है।
हाँ,
लेकिन आप बताइए कभी जुमे की नमाज में कोई पत्थर लेके गया, कोई बम लेके गया, कोई हथगोले लेके गया है आज तक? आप देखिए साफ साफ वीडियो, आप तमाम
अच्छा
शिवांगी
मीडिया संस्थानों ने वीडियो चलाई है, सोशल
जी जी सूर्यनाथ जी,
मैं बता रहा हूँ,
मीडिया पे वायरल हुई। नहीं सुन लीजिए शिवांगी जी, मेरी भी पूरी बात सुन लीजिए।
शिवांगी मैं बता रहा हूँ,
जी जी आमिर जी, शायद आपकी बात का जवाब दे रहे होंगे सूर्यनाथ जी, एक बार उनकी बात सुन लेते हैं फिर मैं आपके पास आती हूँ। जी सूर्यनाथ जी बोलिए।
मैं आमिर साहब आपकी बात मैं सुन लिया, समझ लिया, आपकी बात समझ लिया, मैं आपकी बात समझ लिया। मैं बता रहा हूँ आपको, नमाजी जो नमाज पढ़ने जाते हैं वो दंगा करने नहीं जाते। नमाजी नमाज पढ़ने जाते हैं और उसमें बहुतायत बहुसंख्यक ऐसे होते हैं जिनका सिर्फ नमाज से ही मतलब होता है, नमाज पढ़ के अपने घर चले जाते हैं।
सही कहा।
लेकिन जो उस भीड़ का फायदा उठाने वाले लोग हैं, को बनी बनाई भीड़ अगर किसी को मिल जाए, बुलाना पड़े तो बहुत मुश्किल है, 15 आदमी मोहल्ले से नहीं निकलेंगे, लेकिन अगर बनी बनाई भीड़ मिल जाए मस्जिद पर तो उसको प्रयोग कर लेना, वो लोग जानते हैं कि कैसे इसको प्रयोग करना है।
कुछ लोग
तो उसको अपने जैसे जब कोई पत्थर मारेगा भीड़ में से, तो जो भी फोर्स लगाई जाएगी वो किसी को पहचान के थोड़ी लगाई जाएगी पत्थर किसने मारा था, उसमें भीड़ में दिखता थोड़ी कौन पत्थर मारा।
बिल्कुल,
वो पूरी भीड़, नमाजियों की पूरी भीड़ को दंगाइयों में कन्वर्ट करने वाले वही लोग होते हैं जिनका उसमें स्वार्थ होता है, और जो मोहल्ले से निकल करके ये सोच के आते हैं कि आज हमें जुमे की नमाज के बाद ये काम करना है और भीड़ का इसको इस तरीके से उसको मोड़ देना है कि पूरी एक मॉब टाइप का दिखाई पड़ जाए कि हम सभी लोग ऐसा चाहते हैं। तो ये ऐसी बात नहीं है, उसमें कुछ ही लोग होते हैं जो इस काम को करते और करवाते हैं, उनको चिन्हित करके सिर्फ उनके खिलाफ सख्त
ठीक है ठीक है। आमिर जी सुना आपने कि जो
ठीक है
कार्रवाई करने की
लोग
शिवांगी जी,
जरूरत है।
नमाजी हैं, जो लोग नहीं चाहते पथराव करना, उनका फायदा उठा लिया जाता है।
सूर्यनाथ जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
अब ये फायदा आपके बीच के लोग क्यों उठाते हैं?
हाँ
उनको इतना मौका ही क्यों दिया जाए कि आपको बरगला ले, बच्चों को लेकर चले जाए?
सुन लीजिए शिवांगी जी, सुनिए सुनिए सुनिए, मैं यही कह रहा हूँ कि उनको चिन्हित करके ये बताइए, एक तरफा जो उठाया जा रहा है, ये बुलडोजर कार्रवाई चल रही है, ये कहाँ का न्याय है
एक तरफा कैसे? कानपुर में जब पहले 3 जून को हुआ पथराव, तो आपने वो सूची पढ़ी थी आमिर जी?
जी? तो 3 जून को दूसरे अराजक तत्वों ने नहीं किया, पीछे पुलिस के पीछे से तमाम
उस सूची में हिंदू भी थे, उस सूची में मुस्लिम भी थे। अगर आपके पास वो सूची अभी हो तो
शिवांगी
हथगोले चलाए, इसकी
उसको पढ़िए जरा।
शिवांगी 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 शिवांगी
तमाम वीडियो मौजूद है शिवांगी जी, शायद आपने नहीं देखी भी, लेकिन मेरे पास है, बताइए मैं भेज दूं आपको।
जी जी
शिवांगी शिवांगी, मैं इस प्रश्न का जवाब दे रहा हूं। ये सारी मीडिया में नेशनल लेवल पर सभी जितने भी स्कॉलर्स हैं ये बात कह रहे हैं और मैं सुन रहा हूं, सभी आप भी सुन रही हैं, सभी सुन रहे हैं कि एक तरफा कार्रवाई हो रही
हाँ, आ रही हूँ शमशी जी इसके बाद में आपके पास। जी जी।
सूर्यनाथ जी गलत कह रहे हैं,
है। सवाल यह
हम्म
है कि जो अपराध करने वाला है, जिसकी मोटरसाइकिल फूकी, क्या उसको भी बंद करोगे या जो फूंकने वाला है उसे बंद करोगे?
हम्म बिल्कुल। <laughs>
जिसके पत्थर लगा है, जो घायल हुआ है उसे बंद करोगे या मारने वाले को बंद करोगे?
सूर्यनाथ जी यही सवाल मेरा है। अरे पत्थर किधर से चले? अरे
बिल्कुल।
एक
सूर्यनाथ जी आप सुन तो लीजिए, कानपुर की वीडियो अगर आपने ना देखी हो तो बताइए, मैं भेज दूं
अब रुकिए,
उसमें
आपको। छतों पर पथराव हो रहा है, पुलिस की आड़ में लोग पथराव कर रहे हैं, बम चला रहे हैं, पुलिस वाले खुद मोटरसाइकिलें
देखिए, नहीं देखिए, पहले
रुकिए ना आमिर जी,
तोड़ रहे हैं।
एक बात समझने की कोशिश करिए, एक बात समझने की कोशिश करिए
आप फुल ऑन डिफेंस करने के मूड में मुझे लगता है बैठे उन पत्थरबाजों को।
नहीं डिफेंस कर नहीं मैडम,
कि नहीं,
आप फुल ऑन डिफेंस करने के मूड में बैठे
शिवांगी जी सुन लीजिए, जो सत्यता है मैं वो
एक बात
पत्थरबाजों को।
बता रहा हूँ, मैं सरकार को
शमशी जी के पास रुकिए, मैं
शिवांगी
आईना दिखा रहा हूँ,
चलती हूँ, रुकिए आमिर
शिवांगी शिवांगी
ऐसा नहीं
जी, मैं आती हूँ आपके
शिवांगी
होता है।
पास।
एक मिनट, शिवांगी
योगी जी दो
ठीक है
एक मिनट, शिवांगी एक मिनट,
मुकदमे के ऊपर सदन के अंदर भोग
सूरनाथ जी अपनी बात को प्लीज जल्दी से
शिवांगी एक
रोए थे,
कंप्लीट कीजिए, फिर
मिनट, एक मिनट,
आज ये खुफिया
मैं शमशी जी
एक मिनट बता
कसूर में तमाम तरह के आपराधिक मुकदमे कायम कर रहे हैं, ये
के पास। रुकिए आमिर जी, आमिर साबरी जी एक मिनट रुकिए, आमिर साबरी जी एक मिनट
शिवांगी
न्याय पूर्व है?
रुकिए आप। सूर्यनाथ जी अपनी बात को कंप्लीट कीजिए आप।
आप बताइए, ये न्याय कहाँ का न्याय है, ये कहाँ का
ठीक है रुकिए, अभी
शिवांगी शिवांगी एक
इंसाफ है?
न्याय पर भी आते हैं आपके, रुकिए
मिनट, एक मिनट, आमिर साहब एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए।
न्याय पर।
जो एक तरफा वाली बात मैं देख रहा हूं पूरे नेशनल मीडिया में हर आदमी एक ही बात कह रहा है कि कार्रवाई एक तरफा हो रही है।
हाँ बिल्कुल कह रहे हैं ये।
उसमें एक तरफा दो तरफा क्या है? जो अपराध कर रहा है वो कार्रवाई उसी खिलाफ होगी या दूसरे खिलाफ भी होगी? भाई
अरे सूर्यनाथ जी आपको वो वीडियो नहीं दिख रही जिसमें पीछे पुलिस की आड़ में लोग पत्थर चला रहे हैं?
जो मारने वाला है उसी को पकड़ा जाएगा या जो पिट रहा है उसे पकड़ा जाएगा?
चलिए आमिर जी इसका जवाब दीजिए, फिर जरा मैं शमशी जी का रुख कर लेती हूँ, क्योंकि आरोप बीजेपी पर भी तमाम मढ़े जा रहे हैं, कहा जा रहा है उनके प्रवक्ताओं से बवाल बढ़ा और उसके बाद सब कुछ जायज हो गया है।
भाई मैं सूर्यनाथ मेरे देखिए सूर्यनाथ जी वरिष्ठ आईपीएस हैं, रिटायर्ड आईपीएस हैं। आप ये बताइए कि आप वो आपने वीडियो नहीं देखी जो पुलिस की आड़ में से अराजकता तो पत्थर चला रहे हैं या गोले चला रहे हैं? कानपुर की घटना की मैं बात कर रहा हूँ।
अच्छा, अब पुलिस वहां पर शांति कायम रख के कहे भैया रुक जाओ, हमको पत्थर मार लो और उसके बाद
मैं
अरे आप शिवांगी जी आप उल्टी बात कर रही हैं, सुन
चले जाना यहाँ से। आमिर साबरी जी सामने से पत्थर मारे जाए,
शिवांगी
लीजिए, आप उल्टी बात कर रही हैं।
पेट्रोल बम दागे जाए, आगजनी की जाए और पुलिस कहे भैया रुक जाओ, पहले पिट तो ले हम जरा आपसे, फिर आपसे हम कहे वापस चले जाइए।
अब आप एक पक्षीय बात करने लगी फिर। नहीं सुनिए, आप पूरी बात सुन लीजिए। नहीं पूरी बात नहीं, हमने सुन लिया आपकी बात। हमारे पास तमाम वीडियो मौजूद हैं जो पुलिस की आड़ में से अराजकता तो पत्थर चला रहे हैं, गोले चला रहे हैं, बम चला रहे हैं।
क्या करे पुलिस, कैसे कैसे इस भीड़ को रोका जाएगा? आमिर साबरी जी कैसे इन पत्थरबाजों को रोकेंगे?
कानपुर की घटना की बात कर रहा हूं मैं। अब
आमिर साहब, हमको तो
शिवांगी
उसके बाद आप सोचते हैं जो भीड़ निकल रही है जुमे की नमाज की, वो आरती उतारेगी, क्या करेगी वो?
लग रहा है कि आप मुस्लिम स्कॉलर नहीं, आप किसी ड्रामे में नौटंकी बात लग रहे हैं।
पत्थर नहीं
ठीक है,
नहीं नहीं, आप
चलाएगी?
शिवांगी शिवांगी शिवांगी, अगर
अच्छा आती हूँ सुना जी, आती हूँ मैं जरा शमशी जी का रुक लूँ, फिर मैं आपके पास आती
अरे सूर्यनाथ जी तो वरिष्ठ आईपीएस है,
अगर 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 अगर
सुना जी एक मिनट, मैं आपको
जब आईपीएस अफसर
शिवांगी,
रोकना चाहती हूँ।
जैसे इस तरीके की बात करेंगे तो
शमशी जी
आमिर
आम जनता की क्या
जरा बताइए, आपके
साहब
सोच होगी?
प्रवक्ता बयान भड़का दें और उसके बाद सब कुछ जायज हो जाता है क्या?
नहीं, देखिए आमिर साहब जिस चीज़ का विरोध कर रहे हैं, प्रॉफिट मोहम्मद साहब के खिलाफ जो अपशब्द कहे गए थे, ये सही बात है कि कहीं से भी मुसलमान उसको बर्दाश्त नहीं करता, लेकिन ये शायद उसी रसूल खुदा का जो है मैसेज, सबसे बड़ा मैसेज कि जिनके ऊपर कांटे फेंके जाते थे, जिनके ऊपर पत्थर फेंके जाते थे, वो रास्ते से कांटा उठाकर खुद चले जाते थे, और जब वही
हम्म हम्म हम्म
शमसी जी आप हमारे ऊपर पत्थर फेंक लीजिए, हमें माँ बहन की गाली दे लीजिए, बर्दाश्त है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई अगर टिप्पणी करेगा कतई बर्दाश्त नहीं होगी।
कांटा फेंकने वाली, वही कूड़ा फेंकने वाली,
ये आज हिंदुस्तान का मुसलमान नहीं, पूरे विश्व का मुसलमान जानता है इस बात के लिए।
तो क्या करेंगे आप? जान ले लेंगे? कैसे बात करते हैं? टिप्पणी बर्दाश्त नहीं होगी, जान कर लेंगे आप, जान ले लेंगे आप। आप अभी भी यहाँ पर आमिर साहब जी कैसी बातें कर रहे हैं?
किसकी जान ले रहे हैं आप? प्रेरित करती है जान लेने के लिए, आप
आप
आप कह रहे हैं बर्दाश्त नहीं किया जाएगा तो क्या पत्थर मारे जाएंगे, सिर फोड़ दिया जाएगा पुलिस
प्रेरित करते हैं आप लोग। अरे आप नहीं तो क्या करेंगे आप? हमेशा ये करते
बात को अभी
वालों का?
रहेंगे, हर 2 महीने 4 महीने 6 महीने बाद।
आपने पूरा होने नहीं दिया।
सुन तो लीजिए पहले शमशी जी की बात को।
है? ये चिरकुट, जब अगर नवीन जिंदल पे और नुपुर शर्मा पे कार्रवाई होती तो ये चिरकुट चिरकुट टाइप के लोग जो गली मोहल्लों के जो आज अभद्र टिप्पणियां कर रहे हैं, इनकी औकात होती टिप्पणी करने की?
सुन लीजिए हमारी बात
किन पर आप ये क्या
उसके
आमिर साहब,
चिरकुट, ये क्या शब्द है आपके?
बाद से एक लाइन लग गई है।
क्या चिरकुट इरकुट क्या यहाँ पर आप बोल रहे हैं?
आमिर साहब, आमिर साहब, मैं फिर आपसे कह रहा हूं, अभी आपके ऊपर देखिए आपके उलमाओं ने बैन लगा दिया है कि जो मुस्लिम स्कॉलर हैं, जो इस्लाम के जानकार हैं, ना हो तो मैं आपको दिखला दूं, मेरे मोबाइल में अभी है, मैं जूम करके दिखला सकता
सही से बोलिए थोड़ा।
नहीं तो आप क्या कहना चाहते हैं ना बोले?
हूं कि मना किया गया है। सुन लीजिए, आपकी जाहिलियत की वजह से मना किया गया है, जो आपके जैसे जाहिल लोग बयान देते हैं उसकी वजह से मना किया गया है कि आपके जैसे लोग इस्लाम को प्रेजेंट कर रहे हैं जिनको तमीज नहीं बात करने की।
अरे तो मुंह में सोना डाल के बैठ गए हैं, नहीं गूंगे गूंगा लड्डू खा रहे हैं। क्या चाहते हैं आप शमसी मतलब भाजपा ही प्रवक्ता जितना चाहे उतना निकल फैलाते रहे, जितना चाहे रिश्ता फैलाए, आए हम ना बोले,
जाहिलियत की भी हद होती है आमिर साहब, जाहिलियत की हद होती है। उसी अरब कंट्री में क्या पत्थर चलाए गए जहां से बयान दिया गया?
शर्म नहीं आए। अब जाहिद पहले दर्जे के आप हैं।
क्या कतर में पत्थर चलाए गए, बम चलाए गए, नमाज के बाद पुलिस के ऊपर पथराव हुआ?
हाँ नहीं तो नमाजी पत्थर चलाएंगे, नहीं नमाज पढ़ने गए थे बम लेके गए थे शमसी जी, शर्म नहीं आती आप लोग उस तरीके की बात करते हैं।
कहीं पर अगर ऐसा हुआ तो आप बताइए। नहीं, कहीं पर हुआ है ऐसा जहां के प्रॉफिट मोहम्मद साहब है, सऊदी अरब में पत्थर चलाया गया, गोली चलाई गई?
आप बताइए जुमे की नमाज में कभी पत्थर लेके कोई गया है?
अरे जाहिलियत वाली बात मत करिए, हद है आपकी जाहिलियत पर।
आप बहुत बड़ा वकील है भाजपा के,
आप इस्लाम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मुस्लिम स्कॉलर बन के बात करिए, अमन चैन की बात करिए, मोहब्बत की बात करिए, समझाने की बात करिए, बीच का रास्ता निकालने की बात करिए।
अरे आपसे बड़ा कौन चाहिए? शर्म नहीं आती आपको झूठ बोलते हुए? नमाजी बम लेके जाएंगे, नमाज पढ़ने गए थे बम लेके गए थे या पत्थर लेके गए थे?
आपके एक बयान से कितने मुसलमान उत्तेजित हो जाते हैं आपको पता है? आप अपने को चमकाने के लिए आ जाते हैं, आप राजनीति करने के लिए आ जाते हैं।
और आपके बयान से कितने मुसलमानों का दिल टूटता है आपको पता है? शर्म नहीं आती आपको?
नहीं, शर्म आपको आनी चाहिए। आप मुस्लिम स्कॉलर हैं, हम तो भाजपा के हैं, बदनाम, हम तो कुछ भी कह सकते हैं।
आप कैसे मुसलमान हैं? आप जितेंद्र त्यागी बन जाइए, धर्म परिवर्तन कर लीजिए।
आप मुस्लिम स्कॉलर हैं तो आप ऐसे ही जिम्मेदारी से बात करिए, मैसेज दीजिए कि हम इस्लाम के जानकार हैं, मुसलमान हैं।
अरे जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ और पूरी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, आप मुसलमान हैं तो उसका मैसेज दीजिए कि मुसलमान कैसा होता है।
आपकी तरह मैं
इस तरीके से चिल्लाने से पता नहीं चलता, आपकी वजह से मुसलमान उत्तेजित होते हैं।
नहीं, वो शुक्र है परवरदिगार का शमसी आजाद जी, मैं आपकी तरह मुसलमान नहीं होना चाहता।
जब भी बात करिए तर्क से बात करिए, तर्क से बात करिए।
मैं मुसलमान हूँ, मुझे गर्व है, और मैं भारतीय मुसलमान हूँ, उससे बड़ा गर्व है।
ये हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान संविधान से चलता है। आपको चाहिए था कि आप जाते, FIR कराते, शांतिपूर्वक ढंग से प्रदर्शन करते, तो आपके साथ पूरा देश आपके साथ होता।
अरे कोई जरूरी है? सरकार क्या आंखों में पट्टी बांधे है? सरकार को मोतियाबिंद हो गया है, सरकार को नहीं देखना चाहिए था
आज पूरा देश आपके साथ होता, आज बुलडोजर न चल रहा होता, आज NSA न लगता, आज गैंगस्टर न लगता।
ये? अरे
और आने वाले दिनों में आप जैसे लोग जिम्मेदार होंगे अगर मुसलमानों के ऊपर कोई कार्रवाई होती है।
ये नफरत की पराकाष्ठा है शमसी जी, नफरत की पराकाष्ठा।
जाकर नहीं नहीं, आपने जाकर पता किया, आप गए किसी पीड़ित के, आप सहारनपुर गए, आप इलाहाबाद गए, कहीं गए, आपने फोन भी नहीं किया होगा जिन बच्चों के ऊपर लाठियां चल रही, जिनको अंदर किया गया है।
अरे खूब पता क्या है, ये नफरत की पराकाष्ठा है। जो बुलडोजर चल रहे हैं, ये बुलडोजर की जो कार्रवाई हो रही नफरत की पराकाष्ठा है।
आपको उनके दर्द का भी अंदाजा नहीं है कि आपके बहकावे में कितने घर जल गए, आपके भड़काऊ भाषण से कितने मुसलमान जेल में चले गए, आपके भाषण की वजह से, आपके बड़बोलेपन की वजह से कितने मुसलमान जेल चले गए, उनके ऊपर क्या गुजर रही है, जाके पूछे उन बच्चों की मां से।
रावण भी नहीं रहा, योगी जी भी नहीं रहेंगे, आप जहन में रख लीजिए। शमसी जी, रावण भी नहीं रहा, योगी भी नहीं रहेंगे ना, योगी भी नहीं रहेंगे, और आप भी नहीं रहोगे, और हम फिर भी रहेंगे।
पूछ लिया, यही तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
जाके पूछे उन बच्चों की मां से जो आज जेल में बंद है।
ठीक है, रुकिए,
ये प्रेरित करते हैं दूसरे लोग, गोली चलती मुसलमानों पे, पत्थर चलते हैं मुसलमानों पे, टारगेट एक विशेष एक समुदाय किया जाता है।
नहीं नहीं, आपके जैसे लोगों की वजह से हमने फिर कहा आमिर साबरी साहब, आप मुसलमान हैं, एक नेशनल चैनल पर बैठे हुए हैं, तो मैसेज दीजिए कि मुसलमानों ने गलत किया है, मुसलमानों को शांतिपूर्वक ढंग से बैठकर बात करना चाहिए।
मुझे गर्व है मैं मुसलमान हूं, मैं लेकिन भाजपा मुसलमान नहीं हूं, भाजपा वाला, मैं भारतीय मुसलमान हूं।
जब प्रशासन को यह विश्वास दिलाया गया था कि शांतिपूर्वक प्रदर्शन होगा तो उसी पे कायम रहना चाहिए था।
ठीक है, अब रुकिए शमशी जी और आमिर साबरी जी, आमिर साबरी जी रुकिए रुकिए। मुझे एक बात बताइए, आप कह रहे हैं ना कि पैगंबर मोहम्मद साहब के ऊपर कोई अभद्र टिप्पणी बर्दाश्त नहीं होगी, अगर नहीं होगी बर्दाश्त तो उसका क्या विकल्प है, क्या करना चाहते हैं, जरा ये बता दीजिए।
क्या करना चाहते हैं? अगर कोई इस तरीके की टिप्पणियां कर रहा है शिवांगी जी, तो क्या सरकार का दायित्व नहीं बनता उसके खिलाफ कार्रवाई करे, उसको जेल भेजे?
हाँ जी, ठीक है ठीक है।
आप बताइए, आज तक किसी मुसलमान ने श्री राम जी पे, श्री कृष्ण जी पे या शिव जी पे कोई अभद्र टिप्पणी करी?
हाँ हाँ हाँ, आमिर साबरी जी, फिर तो आप मुझे पता ही नहीं कौन से जमाने में रहते हैं और कहाँ रहते हैं।
आप बताइए। अच्छा, तो आप बता दीजिए, आप बता दीजिए।
वाह आमिर साबरी जी, मुझे लगता है फिर आप एक तरफा ही बयान सुनते हैं।
अरे तो बताइए बताइए बताइए, हम सुन रहे हैं।
आप अपनी थोड़ी जनरल नॉलेज बढ़ा लीजिए, समाचारों को पढ़िए, बयानों को सुनिए, मुझे लगता है आपको इसकी जरूरत पड़ेगी आप, क्योंकि अगर आप ये कहेंगे कि कोई कहता ही नहीं है श्री राम जी को लेकर, श्री कृष्ण जी को लेकर, शिव जी को लेकर, तो जितना बवाल चला इस बीच कितने बयान दिए गए हैं, आपने तो मुझे लगता है कुछ सुना ही नहीं है।
अरे तो सुन, बताइए तो सही। अरे बताइए तो, पढ़ लिया, आप बताइए। अरे अरे तो बताइए, आप बताइए तो सही। अरे अरे तो घी में आप आग में घी डालिएगा तो क्या समझती हैं, गुलजार बनेगी?
आंख कान मुंह गांधी जी के तीन मदर सब आप में आ गए मुझे लगता है। अब इस बात पर आप पूरा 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 फॉलो कर रहे हैं।
नहीं नहीं, मुंह पे नहीं आया है, दो ही बंदर है, मुंह पे नहीं आया है, मुंह खाली खोलता आता है इनको, और इनको ये भी नहीं पता आता।
आमिर साबरी जी, आप मुझे जरा बताइए क्या करेंगे आप?
अरे शमसी जी भी, आपको क्या खोलना आता है? आप तो मुंह भी सही तरीके से खोल
नहीं नहीं, आप,
चलिए
पाते हैं।
मैं
आमिर जी
सिर्फ आपका सोना, जागना, लेटना, बैठना, खाना पीना सब भाजपा के।
फिर आमिर साबरी साहब आपको सिर्फ एक बात, मैं छोटा हूं आपसे, सुन लीजिए आमिर साबरी साहब, मैं छोटा हूं आपसे, मैं भाजपा का प्रवक्ता हूं, बहुत खराब पार्टी है, मैं बहुत बदतमीज हूं, हमको सब ठीक है, लेकिन आप मुस्लिम स्कॉलर हैं, आप जो भी बोलिए वो ये सोच कर बोलिए कि आपका एक मैसेज पूरे मुसलमान समाज को इज्जत भी दे सकता है और रुसवाई का सबब भी बन सकता है। तो लिल्लाह का वास्ता मैं हाथ जोड़ के आपसे कह रहा हूं कि ऐसा कोई अल्फाज जो है, और इसीलिए मना किया गया है कि जो इस्लाम के जानकार है वो टीवी पर जाकर ना बोले, क्योंकि उनकी वजह से गलत मैसेज जा रहा है।
जी यही पाखंड है शमसी जी, यही पाखंड है। पहले आग लगा दी, बाद में हाथ जोड़िए।
ठीक है, रुकिए रुकिए आमिर जी, मैं सूरनाथ जी के पास चलती हूँ। सूरनाथ जी, आमिर साबरी जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, वो एक मुस्लिम स्कॉलर भी हैं और अब पुलिस की भी जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे स्कॉलर्स, ऐसे धर्मगुरु को वो कॉन्फिडेंस मिले, उन्हें समझाएं कि उन्हें कैसे लोगों को एक मैसेज कन्वे करना है।
बात को बहुत सहज ढंग से कहिए जी।
लेकिन अगर ऐसी ही सोच रहेगी कि अगर पैगंबर साहब पर अभद्र टिप्पणी तो फिर क्या हम शांत बैठेंगे, हम क्या बर्दाश्त करेंगे, ऐसी फिर मानसिकता को कैसे पुलिस बदले?
शिवांगी, मैं बहुत विनम्रतापूर्वक बताना चाहता हूँ, कहना भी चाहता हूँ, आमिर साबरी साहब सुन रहे होंगे, कभी भी किसी को भी अगर कोई दिक्कत तकलीफ है या किसी चीज़ से उसको परेशानी महसूस हो रही है तो उसको हल करने का तरीका भी देखना पड़ेगा कि क्या हाथ में पत्थर लेकर के एक दूसरे पर फेंकना, घायल करना, पेट्रोल बम फेंकना, आग लगाना, गोली मारना, हत्या करना, क्या ये उस समस्या का हल हो सकता है?
जी जी। हम्म
यही हल है या समस्या को और ये उलझाएगा?
हम्म
तो अगर समस्याओं का हल कानून के अंदर हो सकता है, कानून के अंदर हो सकता है, कानून के अंदर समस्याओं का हल है, शांतिपूर्वक उसका हल निकाला जा सकता है,
नहीं, कतई नहीं, ये समाधान नहीं है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
हम्म
कानून में प्रोविजन है उसका, तो इन सब चीज़ों की कोई जगह नहीं है। और मैं ये मानता हूँ, आप बिल्कुल सही कहती हैं कि जो स्कॉलर्स हैं, जो बुद्धिजीवी हैं, मुस्लिम समाज में, हिंदू समाज में, सभी जगह बुद्धिजीवी हैं, उनसे बात करना चाहिए प्रशासन को भी, पुलिस को भी, और उनको कॉन्फिडेंस में लेके, विश्वास में लेके, और नीचे के लोगों को भी जो उतने पढ़े लिखे नहीं हैं उनको भी समझाना चाहिए, वो खुद ही समझाएंगे और इससे बड़ा असर पड़ेगा।
हम्म
ये बात बिल्कुल आपकी बिल्कुल सही है।
हम्म
और अगर इसके बाद भी आदमी नहीं मानता है तो कानून तो अपना काम करेगा ही करेगा, वो कोई जाति धर्म नहीं पहचानता कि मारने वाला कौन था।
लेकिन उसमें भी दर्द होता है सूर्यनाथ जी, कानून भी काम करे तो उसमें भी दिक्कत होती है।
अगर मैं शिवांगी मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूं और स्पष्ट शब्दों में कहना भी चाहता हूं कि बहुत दिनों से ये एक तरफा एक तरफा की बात पूरे मीडिया में चल रही है, राष्ट्रीय स्तर पर चल रही है।
हाँ। हम्म बिल्कुल।
हमारे कहने का बिल्कुल सिंपल सा ये मतलब है, बहुत सीधा सीधा सा अर्थ है कि अगर हमने किसी की हत्या की है तो हत्या जिसकी हुई है क्या उसको भी बंद कर दिया जाए?
हम्म हम्म
जो अगर कोई चोट खाया हुआ है, किसी की संपत्ति जली है, किसी का मकान फूका है, किसी की दुकान फूकी है, किसी के यहाँ लूट हुई है, तो क्या उसको भी बंद कर दिया जाए?
हम्म बिल्कुल।
एक तरफा का मतलब क्या होता है? एक तरफा दो तरफा कानून में कुछ नहीं होता। जो गलती करेगा उसको उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी, ये कानून कहता है।
हम्म
उसी का इन्वेस्टिगेशन करके सही मुलजिम को पकड़ करके सही मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई हो जाए। उसको भड़काने वाले जो पीछे से आग लगाते रहते हैं पलीते में, उनको मतलब उनका स्वार्थ उसमें सिद्ध होता है कि ऐसा होगा तो हमारा भी कोई फायदा होगा, या पॉलिटिकल हो सकता है, सामाजिक हो सकता है, धार्मिक हो सकता है, किसी भी तरीके का फायदा हो सकता है। कोई ये फायदा कोई जरूरी नहीं कि राजनीतिक ही हो, राजनीतिक फायदा भी हो सकता है, होता है, वोट इकट्ठा हो जाते हैं, पोलराइजेशन होता है, ध्रुवीकरण होता है।
हम्म
सब कई फायदे हो सकते हैं, धार्मिक हो सकता है, सामाजिक हो सकता है, किसी भी तरीके का फायदा हो सकता है।
हम्म हम्म
उनको भी चिन्हित करके उनके खिलाफ भी उनको पहले तो समझाया बुझाया जाना चाहिए कि ये छोड़ दीजिए इसको।
हाँ
अगर नहीं मानते तो उनके खिलाफ भी वही कार्रवाई होनी चाहिए जो एक अपराधी के साथ होती है। सीधी सी बात है, भड़काने वाला उतना ही दोषी है जितना काम करने वाला दोषी है, वो निश्चित रूप से उतना ही दोषी है।
ठीक है, यानी कि सूर्यनाथ जी, जो लोग पत्थर चला रहे हैं तो क्या इनको भी डिस्काउंट दे दिया जाए? मतलब एक मैं चीज समझ रही हूँ, इनको भी क्या हम डिस्काउंट दे दें, कूपन दे दें कि भैया पहले समझ जाओ?
नहीं नहीं <clears throat> सारे शिवांगी जी, सूर्यनाथ जी ने जो बात कही है कि बार बार आप दोनों लोग एक ही बात पर, बल्कि तीनों लोग एक ही बात पर जोर दे रहे हैं कि एक पक्षीय, एक पक्षीय, एक पक्षीय। तो हम जानना चाहते हैं शिवांगी जी कि जब जुमे की नमाज पढ़ के वो लोग निकले, छतों में से पत्थर नहीं चले, हमें ये बता दीजिए, या पुलिस की आड़ में से लोगों ने पत्थर नहीं चलाए, आप हमें ये बता दिए।
जी हाँ, अच्छा अच्छा
उसके बाद जो गिरफ्तारियां हुई तो सिर्फ मुसलमानों की हुई, तो ये एक तरफा नहीं है तो क्या है शिवांगी जी, हमें बता दीजिए।
अच्छा, ठीक है। पहले छतों से पत्थर चले, वो छतें किसकी?
अच्छा पूरी बात सुन लीजिए, ये दोहरे मापदंड नहीं है कि अकबरुद्दीन ओवैसी कोई बदतमीजी करते हैं तो जेल भेज दिए जाते हैं और नूपुर शर्मा नवीन जिंदल छुट्टा सांड की तरह घूम रहे हैं, ये एक पक्षीय कार्रवाई नहीं तो क्या है, ये बता दिए आप।
हाँ अच्छा बोलिए। अच्छा सुनिए ना आमिर जी, सुनिए ना, अकबरुद्दीन के लिए आज बहुत दर्द है, ठीक है।
हाँ
शिवांगी शिवांगी
नहीं, कोई दर्द नहीं है ना,
असदुद्दीन ओवैसी,
शिवांगी, एक मिनट मुझे इनका जवाब देने दीजिए।
जो गुनाह करे उसे जेल
एक मिनट,
आ रही हूँ
जाना चाहिए,
एक मिनट, एक
मैं सूर्यनाथ जी,
मेरा
मिनट, एक मिनट शिवांगी,
सूर्यनाथ जी मैं आपके
इतना मानना है, चाहे
एक मिनट, शिवांगी, एक
पास आ रही हूँ।
वो कोई मुसलमान होए, चाहे
मिनट, शिवांगी, एक मिनट।
आमिर जी, आमिर जी आप एक स्कॉलर हैं और मुझे लगता है आप बहुत बेहतर मैसेज दे सकते हैं समाज में।
ब्राह्मण होए, चाहे यादव होए। जैसे सुन लीजिए शिवांगी जी सुनिए, शिवांगी जी सुन लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए।
कितनी देर में कंप्लीट होगी आपकी बात?
मैं कहता हूँ कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए।
कभी नहीं इनकी बात कंप्लीट होगी, क्योंकि ये सिर्फ जो है दिमाग से नहीं बोलते हैं, आंख खोल कर नहीं बोलते। मैंने फिर कहा और मैं फिर कहूँगा, फिर मैं कह रहा हूँ आमिर साहब कि आप देखिए मुसलमान होने का फर्ज सुन लीजिए, या तो आप जिहादी बन जाइए, आप कह दीजिए कि हम जिहाद करेंगे।
जी नहीं, हम आंखें बंद करके बोल रहे हैं। शमसी आजाद जी, दिमाग, आंख, कान, नाक, मुंह सब खोल कर तो आप बोल रहे हैं। हमारे पास ना दिमाग है, ना मुंह है, ना आंख है, ना कान है, कुछ है ही नहीं।
सुन लीजिए आमिर साहब, हमारी बात सुन लीजिए। दो ही रास्ता है मुसलमानों के पास, दो रास्ता होता है, या तो बीच में बैठकर बात करे।
हाँ, या तो कब्रिस्तान भेज दीजिए या पाकिस्तान भेज दीजिए, यही दो रास्ते हैं।
हमारी बात आपने सुना नहीं ना, अब फिर हम कुछ अगर बोलेंगे तो बदतमीज कहलाएंगे।
नहीं भैया, आप कहने का मकसद आपका भाजपा का तो ये नारा रहा है हमेशा का।
मैं अगर कुछ कहूंगा आपको तो बदतमीज बीच में बोलने वाले को क्या कहा जा सकता है। सूर्यनाथ जी बैठे हुए पूरी तरीके से बोल रहे थे, मैं किसी के बीच में नहीं बोला। और मैं फिर आपसे कहूंगा कि मुसलमान के लिए दो ही चीज़ होती है, मजहब पे धर्म पर कोई बात अगर आ जाए तो या तो जिहादी बन जाए, जान ले ले या जान दे दे, ठीक है, या फिर बीच में बैठकर उसका रास्ता निकाला जाता है। ये हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान संविधान से चलता है, ऐसा कहीं पर भी नहीं है, ना आज तक हुआ है ना इसके पहले हुआ है। क्या
शमसी जी, इस सरकार का क्या मतलब है, जरा हमें ये समझा दीजिए।
बात हमारी फिर आप
जब अगर कोई नहीं, अब सरकार ये कार्रवाई कर रही ठीक है, अगर यही सरकार नुपुर शर्मा नवीन जिंदल के खिलाफ कार्रवाई कर देती तो ये नौबत क्यों आती?
अरे क्यों पड़े हैं नुपुर शर्मा नवीन जिंदल के पीछे? हो तो रही, वो भी तो कानूनी कार्रवाई चल रही है ना। अब क्या सरकार कानूनी कार्रवाई में टांग अड़ा दे?
ये अच्छा शिवांगी जी, ये दो
अब एफआईआर पुलिस ने दर्ज कर ली है, अब क्या सरकार कहेगी चलो हम तुमको
नहीं, आप
ये सुन लीजिए, ज्यादा
लेकर चल रहे हैं सलाखों के पीछे?
एक मिनट, मैं उसका भी आपको रास्ता बता रहा हूं, सुन लीजिए,
सीखिए नहीं, ये दो तरीके के मापदंड है।
अलग अलग नियम कायदे कानून
मैं उसका भी रास्ता बना रहा
नहीं सुन
होते हैं आमिर जी,
हूं, मैं आपको उसका भी रास्ता बना रहा हूं, सुन लीजिए।
लीजिए, राज मोहम्मद गिरफ्तार हो जाता तमिलनाडु से 24 घंटे में, जो
हद है।
अरे बात सुनेंगे आमिर साहब, बात सुनेंगे कि बदतमीजी से आपसे बात करें हम?
खाली कहता आरएसएस का एजेंडा ला देंगे।
ठीक है शमशी जी, बात को कंप्लीट कीजिए, फिर मैं सूर्यनाथ जी के पास चलती हूँ।
बात सुनिए हमारी। अगर नुपुर शर्मा देखिए 2 दिन में गिरफ्तार भी हो जाएंगी, वो भी हो जाएगा, ठीक है। अब आप उसके बाद कहेंगे कि इनको फांसी दी जाए, यही आप नारा लगाएंगे ना?
अरे
और देखिए कमलेश तिवारी
तो अब फांसी दी जाए?
सब कुछ
वाला एग्जाम्पल इस मामले
नहीं नहीं, अब आप
आपने अपने पास से बोल
में भूलना
फांसी दी जाए,
लिया।
नहीं चाहिए।
फांसी दी जाए अब उनको, उसके बाद तो फिर आप उसके बाद कहेंगे कि उनके परिवार को भी फांसी
शिवांगी जी, कमलेश तिवारी की बात पूरी
अच्छा सुनिए
दी जाए।
करिए फिर मैं जवाब
आमिर जी,
ये रास्ता कतई नहीं है, ये रास्ता माहौल बिगाड़ने का है।
दूं। नहीं, पूरी करिए फिर जवाब देते हैं। कमलेश तिवारी आप क्या कहना चाह रही हैं?
सुन लीजिए, फिर मैं कह रहा हूं कि मैं बार बार आपसे एक ही बात कह रहा हूं कि आप मुसलमान समाज से आते हैं, मुसलमान समाज के प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, यहाँ पर मुस्लिम स्कॉलर के रूप में बैठे हुए हैं, तो
अरे शिवांगी जी, कमलेश तिवारी की बात करिए आप पूरी।
ठीक है शमसी जी, मैं आपको रोकना चाहती हूँ, वक्त कम है, मैं सूरनाथ जी के पास चलती हूँ।
कोई भी अल्फाज ऐसा न बयान करें कि जिसको मुसलमान की निगाह से देखा जाए।
सूरनाथ जी, जिस तरीके से बार बार, ठीक है रुकिए रुकिए शमसी जी, जिस तरीके से बार बार कहा जा रहा है कि नुपुर शर्मा, नवीन जी का नाम बार बार लिया जा रहा है, इन सबको लेकर बार बार कह रहे गिरफ्तारी क्यों नहीं, पहले कंप्लेन नहीं तो उसके पीछे पड़े थे, कंप्लेन क्यों नहीं, पार्टी क्यों नहीं निकाल रही, एफआईआर क्यों नहीं हो रही, अब कह रहे फांसी हो जाए, बाद में कह सकते हैं लोग ऐसा भी, क्योंकि कमलेश तिवारी वाला हमें कांड भूलना नहीं चाहिए।
बैठकर अमन चैन की बात करिए।
उन पर एफआईआर भी हुई, जेल भी गए, बेल पर बाहर भी आए, फिर हत्या कर दी गई।
किसने कर दी आप ये भी बता दीजिए।
ये एक सिनेरियो देखेंगे आप।
कमलेश तिवारी नहीं, कमलेश तिवारी की तो अम्मा चीख चीख के कह रही।
अरे रुकिए पहले आप, आमिर जी रुकिए, बहुत देर से बोल रहे हैं आप, रुकिए पहले आप, मैं आ रही हूँ आपके पास, रुकिए।
अरे शिवांगी जी सुन लीजिए, कमलेश तिवारी की अम्मा चीख चीख के कह रही थी।
एक एक करके डिमांड बढ़ेगी, पुलिस को काम करने नहीं देंगे। तुरंत उठाया, नुपुर शर्मा का कॉलर पकड़ा, डाल दिया सलाखों के पीछे।
हाँ नहीं आप, अच्छा तो फिर ऐसा ही आपने नहीं तो फिर अब नहीं, अभी आप हम बोलेंगे तो आप कहेंगे इधर गए।
आप चाहते हैं ऐसे हो जाए, कानून से कोई काम होना, आप ऐसा चाहते हैं। यहाँ पर हर एक चीज में नियम कायदे अलग होते हैं। मैं आपके पास आऊंगी तब बोलिएगा।
अकबरुद्दीन ओवैसी को आपने ऐसी जेल भेज दिया था, राज मोहम्मद को ऐसी तमिलनाडु से पकड़ लिया।
मैं सूरनाथ जी के पास चल रही हूँ। सूरनाथ जी बताइए जरा, ये एक पैटर्न क्यों बनता जा रहा है? मतलब जब कानून काम कर रहा है तो क्यों बार बार ऐसी मांगे?
कहाँ कानून काम कर रहा है? कानून काम कर रहा होता तो
अरे भाई आमिर साबरी जी रुकते
शिवांगी,
ये पूरा देश झिझकता नहीं, ये सांप्रदायिकता की आग में झिझकता नहीं मैडम, ये भी आप समझ लीजिए।
नहीं हैं आप, पहले बात तो बहुत बड़ी आपकी गजब की गलती है, आप रुक जाया करें, थोड़ा टाइम नहीं हमारे पास, रुकिए पहले। सुना जी, बहुत कम समय में अपनी बात पूरी कीजिएगा।
आपने और शमसी जी ने बहुत अच्छी तरीके से ये दोनों का जवाब दे दिया है और इसका जवाब बड़ा साफ है। ये मतलब एक तो पहली बात तो जो स्कॉलर्स हैं बोलते ज़्यादा हैं सुनते कम हैं, ये बात सही है। तो सुने तो ज़्यादा अच्छा रहता है, स्कॉलर पढ़े लिखे लोग सुनते ज़्यादा हैं।
यही चाहते हैं कि इनकी बेइज्जती हो और इनको ऐसा ही कहा जाए। शर्म आती है, वाकई में शर्म आती है भाई।
तो आपने
जी सुना जी।
झूठ मरिए, शर्म आती है आपको तो फिर शमसी जी।
शिवांगी और शमसी जी ने, आपने और शमसी जी ने जवाब दे दिया है, आपने शमसी जी ने अच्छा तरीके से जवाब दिया है, शमसी जी ने भी अच्छी तरह समझा दिया है। एक चीज़ बड़ा साफ है, हम कुछ दिनों से देखते हैं कुछ लोग जिनके पास भीड़ की ताकत होती है, उस भीड़ की ताकत को कानून की निष्पक्ष कार्रवाई पर दबाव के रूप में प्रयोग करते चले आ रहे हैं लोग, जो इस देश के लिए बहुत ही गलत है।
बिल्कुल। ठीक है,
आपके पास भीड़ है, आप पत्थर मार सकते हैं, आपके पास बंदूक है, आप गोली मार सकते हैं, तो आप किसी एफआईआर के बाद जो होने वाला इन्वेस्टिगेशन है, जो उसका विवेचना है, उसकी सच्चाई जानने का तरीका है और उसको अदालत में ले जा करके उसको दंड देने का तरीका है, उस पर दबाव नहीं बनाना चाहिए।
प्रोसेस है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। सुना जी, मैं आपको रोकना चाहती हूँ, देखिए वक्त की कमी है, लेकिन आपने एक चीज समझा दी है कि अगर कंप्लेन होती है, अगर एफआईआर होती है तो एक दायरे में काम होता है ना, हर एक चीज में, हर एक मामले में अलग अलग तरीके से चीजें आगे प्रोसेसिंग बढ़ती है कानूनी कार्रवाई में।
दबाव में अगर कोई विवेचना हुई है तो गलत है, दबाव में कोई न्याय हुआ है तो गलत है। अच्छा, कल को शिवांगी कल को साबरी साहब के खिलाफ कोई मुकदमा कायम हो जाए तो क्या ये चाहेंगे कि इसकी विवेचना ना हो और हमको तुरंत कार्रवाई कर दी जाए हमारे खिलाफ?
बिल्कुल ठीक है, ठीक है।
ये चाहेंगे, ये भी चाहेंगे कि हमारे खिलाफ कार्रवाई तब
आप सभी खास मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में
2 सेकंड भी नहीं है।
हो जब इसकी छानबीन कर ली।
शामिल होने के लिए। और सवाल तमाम है, जब कानून करे अपना काम तो क्यों इतनी जल्दबाजी भाई, रुक जाना चाहिए, कानून को काम करने देना चाहिए, पत्थर हाथों में नहीं लेने चाहिए और हर एक को मैसेज देना चाहिए कि शांति सौहार्द हिंदुस्तान में कायम रहे, प्रदेश में कायम रहे। धन्यवाद।